Hello everyone, welcome to Environment IAS. दोस्तों, आज के सेशन में हम Odisha की एक ऐसी ट्राइब के बारे में बात करने जा रहे हैं जो रिसेंटली न्यूज में है। ट्राइब का नाम है Dongria Kondh. Dongria Kondh जो है Odisha की एक पॉपुलर ट्राइब है और रिसेंटली ये न्यूज में इसलिए है, हिंदू में इस पर आर्टिकल आया है और जनरली एक ऐसा परसेप्शन बना हुआ है कि नक्सलिज्म से या माओइज्म से इस ट्राइब के कुछ लोगों का कनेक्शन है। तो कई बार जो है इन लोगों को सस्पिशियस एंगल से देखा जाता है कि कहीं ये नक्सलाइट तो नहीं है, तो उसको लेकर ये ट्राइब जो है रिसेंटली न्यूज में है। Let us explore the this particular tribe, the Dongria Kondh, why in news. Allegation in arrest of some member of the community in matter of connection with Naxalism or Maoism. So Dongria Kondh, Guardians of Niyamgiri Hills. तो कहां पर ये ट्राइब मिलती है? ये Odisha की एक मुख्य जनजाति है और बेसिकली Odisha में Niyamgiri की जो पहाड़ियां हैं, Niyamgiri hills है, वहां ये मिलती है। So people, these people are located in Niyamgiri Hills. Niyamgiri Hills a hill range spread over 250 square kilometer which falls under Rayagada and Kalahandi district of Odisha. Important for civil services and other state PSC. Ethnicity, तो Dongria Kondh people are member of Kondh of Munda ethnic group. तो आपने एक एथनिक ग्रुप का नाम सुना होगा मुंडा। तो मुंडा एथनिक ग्रुप में जो है एक सब क्लास जिसको बोलते हैं कोंड। कोंड जो है, कोंड की एक सब क्लास है विच इज Dongria Kondh. तो बेसिकली सबसे ऊपर जो है मुंडा, ठीक है, मुंडा से एक सेक्शन जनरेट हो रहा है जिसका नाम है कोंड, और कोंड से बना है Dongria Kondh. तो इस तरीके से जैसे होता है ना, एक कास्ट होती है, फिर सब कास्ट होती है और गोत्र होती है, उस तरीके से आप इसको समझ सकते हैं। तो मुंडा, कोंड एंड Dongria Kondh. तो एक यूनिक अपीयरेंस है इस ट्राइब का, आप देख सकते हैं किस तरीके का पहनावा है, किस तरह के आभूषण ये पहनते हैं, किस तरह की ज्वेलरी ये पहनते हैं। So what do they worship? तो बेसिकली ये इस जनजाति के लोग जो है Niyam Raja, Niyamgiri की पहाड़ियां में इन लोगों का ऐसा मानना है कि वहां पर एक राजा है जिनको बोलते हैं Niyam Raja, वहां एक देवता है जिनको Niyam Raja बोलते हैं और Niyam Raja की पूजा करते हैं और उन पहाड़ियों को बचाते हैं। So these are known as guardian of Niyamgiri Hills. So they worship Niyam Raja, the supreme god of Niyamgiri jungle. कितने नंबर्स हैं इनके? तो ऑलमोस्ट 8000 के आसपास इन लोगों की संख्या है। The Dongri Kondh, the Dongria Kondh community number approximately 8000 people.
Inhabiting about 100 village. तो 100 सौ के आसपास गाँव में 8000 के आसपास ये लोग रहते हैं। तो आप देख सकते हैं ऑन एन एवरेज एक गाँव में 80 के आसपास, 80 के आसपास लोग रहते हैं। डेरिवेशन ऑफ नेम्स, तो इनका नाम जो है Dongria Kondh, ये नाम कहाँ से डेराइव हुआ? तो they derive their name from Dongar. Dongar means hill. The name for themselves is Jharniya, protector of stream. तो बेसिकली ये जो डोंगर वर्ड आया डोंगरिया का, वो डोंगर वर्ड का मतलब होता है हिल्स। तो ये Niyamgiri Hills में रहते हैं, वहाँ से हिल्स का जो लोकल नेम है वो है डोंगर, वहाँ से जनरेट हुआ डोंगरिया। इनको झरनिया भी कहते हैं। झरनिया इसलिए कहते हैं, झरने को जो वाटरफॉल है उसको हिंदी में झरना बोलते हैं। तो Niyamgiri के जंगलों में जो झरने हैं उनको प्रोटेक्ट करते हैं ये, सो झरनिया भी कहते हैं, प्रोटेक्टर ऑफ स्ट्रीम्स, स्ट्रीम को प्रोटेक्ट करने वाले। आल्सो क्या कौन सी लैंग्वेज वो बोलते हैं, तो ये याद रखना इंपॉर्टेंट है। The people of Niyamgiri use Kui language. The people of Niyamgiri use Kui language. Kui language is not written but it is spoken among the people of Kondh community. Kui language जो है रिटन फॉर्म में नहीं है, सिर्फ इसको बोलते हैं लोग। तो याद रखना Dongria Kondh की लैंग्वेज कौन सी है, Kui language. It is, it do not have its written script but people speak this language. Economic activities ये लोग करते क्या हैं, तो बेसिकली Niyamgiri हिल के ऊपर कंप्लीटली डिपेंडेंट है। हिल से जो भी प्रोड्यूस होता है उसी से इनका अर्थव्यवस्था चलती है। Dependent on resource of Niyamgiri forest, practicing horticulture and shifting cultivation. तो बेसिकली पहाड़ियों में हॉर्टिकल्चर यानी बागवानी करते हैं और शिफ्टिंग कल्टीवेशन, कल्टीवेशन ये करते हैं, जिसको झूम कृषि बोलते हैं। What they wear, क्या क्या पहनते हैं, तो आप इनके कपड़ों से और आभूषणों से, ज्वेलरी से देख सकते हैं कि women wear many rings through their ears and three through their nose, while boys wear two nose rings. Dongria girls wear clip in their hair and rings and beads around their necks. तो स्पेशल टाइप की ज्वेलरी और कपड़े ये पहनते हैं। Guardians of Niyamgiri forest, तो sustainable livelihood, worship and threaten existence. तो लाइवलीहुड इनका सस्टेनेबल है बिकॉज फॉरेस्ट के ऊपर डिपेंडेंट है और फॉरेस्ट को ही भगवान मानते हैं, Niyam Raja को वर्शिप करते हैं। तो बेसिकली नेचुरली और कल्चरली ये अपने सेटलमेंट के अराउंड इनकी लाइफ एम्बाइब है, तो सस्टेनेबल लाइवलीहुड है। They practice horticulture and shifting cultivation, carefully managing the land to ensure continued abundance of resource. तो रिसोर्स को ये एक्सप्लॉइट नहीं करते हैं, सस्टेनेबल वे में वहाँ रहते हैं। They worship Niyam Raja as the supreme deity who govern the forest.
इनका जो एग्जिस्टेंस है वो थ्रेटेंड है। इसके कई सारे कारण हैं। स्पेशली Niyamgiri जो है अपने मिनरल रिसोर्सेज के लिए जाना जाता है। सो प्रिजर्विंग कल्चरल ट्रेडिशंस, तो इनके डिस्टिंक्ट अटायर है, टैटू और हेयर स्टाइल है, लैंग्वेज, अ, जो है यूनिक है, बट इनको बहुत सारा खतरा है। बेसिकली bauxite यहाँ पर बहुत प्रचुर मात्रा में मिलता है और bauxite की माइनिंग को लेके यहाँ पे कंसर्न है। The Niyamgiri Hills are believed to hold significant deposit of bauxite, a valuable mineral used in production of aluminum. Vedanta Resources, a multinational corporation, had planned to extract these resources, threatening to disrupt the Dongria Kondh way of life and disrupt fragile ecosystem of Niyamgiri. तो बेसिकली यहाँ पर bauxite के भंडार है। Bauxite का यूज कहाँ होता है? Aluminum के प्रोडक्शन में। वेदांता जो बड़ी कंपनी है, वेदांता ने Niyamgiri हिल में bauxite को निकालने का प्रपोजल किया था, लेकिन ये लोकल लोगों जो Dongria Kondh ट्राइब के लोगों ने इसका विरोध किया। इसका कारण ये था कि इन लोगों का ऐसा मानना था कि ये कंपनी यहाँ आ जाएगी तो हमारी लाइफ को अफेक्ट करेगी negatively. Community resistance, Dongria Kondh have fiercely resisted the proposal proposed mining project, asserting their right to self-determination and the protection of their ancestral land. This ongoing struggle has garnered international attention, highlighting the plight of indigenous communities facing the encroachment of corporate interests. तो बेसिकली इन लोगों ने इसको अपोज किया था वेदांता के प्रोजेक्ट को, क्योंकि ये चाहते थे कि हमारा राइट ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन होना चाहिए। कोई हमारे रिसोर्स को यूज कर रहा है तो वो हम तय करेंगे कि कोई यूज करे या नहीं करे। So right of self determination, legal battle इन्होंने लड़ी और, अ, जो है इंडिजिनस राइट के बहुत सारे इम्प्लीकेशंस हुए, क्योंकि कोई भी ट्राइब जब आगे आती है और खुद के राइट के लिए लड़ती है तो दूसरे ट्राइब के लिए भी एक प्रेरणा का स्रोत बनती है। तो ये थी Dongria Kondh ट्राइब, जो Odisha के Niyamgiri की एक पॉपुलर ट्राइब है। इनके लैंग्वेज को याद रखें, Kui language ये बोलते हैं, और इनके अराउंड जो इश्यूज है उसको भी हमने डिस्कस किया। Thank you very much.